Hello friends, welcome to Designer Junction. मैं सचिन आज लेकर आ गया हूँ फिर से नया Tips and Tricks का क्लास। तो आज के क्लास में हम यहाँ पे आपको एक Measurement टूल होता है, इसका यूज़ करना सीखेंगे। आप किसी को भी Dimensions भेजते हो, कोई मॉडल बना रखे हो, ठीक है, इंटीरियर एक्सटीरियर, मतलब किसी भी फील्ड में, ठीक है, कोई भी मॉडल है, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक, तो उसका साइज, एक्चुअल साइज क्या है वो आपको बताना है किसी को, तो उसके लिए ये आपको Measurement का यूज़ करके ही आप साइज दो, ये मैं आपको बताऊंगा। और क्यों इसका यूज करना चाहिए, क्या इससे फ़ायदे हैं, वो सब क्लियर करूंगा। इस Measurement टूल का जो आपको साइज देने में क्या फ़ायदा है, कहाँ ये अच्छा रहता है, इसी से क्यों साइज देना चाहिए, यहीं से देख के, ये सब चीज़ें सब कुछ मैं आज क्लियर करूंगा। तो चलिए समझते हैं इस चीज़ को। मान लीजिए यहाँ पे ये Measurement टूल है और यहाँ पे X Y Z, height width length वगैरह यहाँ से, और यहाँ से भी ये लेंथ होता है, ये सब आपका क्या यूज़ है, चलिए हम समझते हैं। यहाँ से हम पहले फर्स्ट ऑफ ऑल एक बॉक्स लेते हैं, ऐसा कुछ एक हम यहाँ से ये बॉक्स लेकर हम ऐसा ड्रॉ करते हैं, ठीक है। ये देखिए ये बॉक्स हमने लिया, उसका हमारा ये क्या है, हमारा हो गया हाइट, ये क्या है हमारा हो गया विड्थ, और ये क्या है हमारा, ये है डेप्थ। तो ये डेप्थ है पॉइंट फोर या फाइव, जो भी आप समझो, ये हमारा डेप्थ हो गया, ठीक है। ये सिक्स इंच विड्थ हो गया और ये दो इंच हमारा हाइट हो गया। तो ये तो हमें पता है और हम यहाँ से अभी दे सकते हैं, लेकिन बाय चांस ये जो भी हमने बनाया, कोई मॉडल है, कोई वॉल है, कुछ भी है, कोई भी पार्ट है हमारे सीन का, या ऐसे ही भी हमने बनाया है, ये हमें साइज देना है, तो इसको हमें किसी को बताना है, तो यहाँ से तो हम अभी दे सकते हैं, लेकिन फिर भी हमेशा यहाँ से ये देना चाहिए। क्यों देना चाहिए? बाय चांस आपने बनाया है और वो सीन ऐसा कुछ मान लो स्केल हो गया, यहाँ तो वैसे का वैसे दिखा रहा है, लेकिन थोड़ा सा भी आपका ऑब्जेक्ट स्केल हो जाए, चाहे वो छोटा हो जाए इस तरह या बड़ा हो जाए, यहाँ पे आपको उसका फर्क दिख जाएगा। देखिए छोटा बड़ा होते ही, सिर्फ मैं अगर ऐसे करूँ तो एक्स वैसे यहाँ पे पुराना साइज दिखा रहा है जिसमें मैंने बनाया था, विड्थ यहाँ है छह इंच दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो विड्थ आपका ये बारह इंच हो चुका है एक्स वैल्यू, ठीक है। जेड वैल्यू जो हाइट था वो दो इंच की जगह पे चार इंच से ज्यादा हो चुका, और जेड वैल्यू जो था वो आप देखोगे एक इंच हो चुका है, जबकि यहाँ पे हाफ इंच भी नहीं है, ठीक है, हाफ इंच है तो एक इंच से ज्यादा हो चुका है। तो इस तरह से ये स्केल हो गया कम या ज्यादा थोड़ा भी, तो वो फर्क पड़ जाता है। तो हमेशा यहाँ से देखें। अच्छा वो छोड़िए आप, आप अगर बाई चांस वो तो है ही, यहाँ से अगर स्केल हो गया तो यहाँ का ये साइज कोई वैल्यू नहीं है इसका, बाई चांस आपने इसको कन्वर्ट टू पॉली कर दिया तो आपको नहीं दिखता है। अच्छा आप क्या देखते हैं, बहुत सारे लोगों को इंडस्ट्री में मैंने कुछ डिजाइनर्स को देखा ऐसे करके साइज लेते हो, तो ये आप अलग-अलग एंगल से ऐसे करके साइज निकालते हो यहाँ पे, ये बहुत ही बेतुका लगता है। क्यों ना हम आप यहाँ पे ऐसा सेलेक्ट करो और यहाँ पे जाओ, ये साइज दिख गया। तो मैंने किसी किसी को देखा तो मुझे अजीब सा लगा, तो मैं सोचा कि यार इसके ऊपर एक क्लास बनाना चाहिए। तो इस तरह से हमेशा आप साइज दिया करो। कन्वर्ट टू पॉली भी हो गया, कोई बात नहीं है। यहाँ पे मुझे साइज दिख रहा है, मैं यहाँ पे ऐसा कुछ लेंथ विड्थ बढ़ा दूं, देखिए एक्स वैल्यू जेड वैल्यू, मैं थोड़ा हाइट बढ़ा रहा हूँ जेड वैल्यू, ठीक है। ये देखिए डेप्थ के का ओवरऑल भी मैं जैसे ही इसको वो कर रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे वैल्यूज चेंज होते हुए दिख रहे हैं। इस तरह से आप साइज दिया करो, किसी भी चीज का आपको साइज देना है तो ऐसे ही दोगे, चाहे आप क्यों नहीं एक स्फीयर ले लो। मान लीजिए मैंने स्फीयर लिया, ठीक है। अभी फिलहाल तो आपको इसका पता चल रहा है कि ठीक है, इसका आपका रेडियस पता चलेगा, यहाँ पे आपका ये रेडियस दिखा देगा कि ये रेडियस है आपका, रेडियस ये इतना तक होता है, पूरा ये डाया होता है, सभी लोग जानते हैं। मान लीजिए ये एक इंच रेडियस है तो इसका दो इंच डाया हो गया, यहाँ यहाँ से यहाँ ये एक रेडियस लेता है सेंटर पॉइंट उस सर्कल का, तो यहाँ डाया हो गया दो इंच। तो चलिए एक इंच का है मान लो, अब यहाँ पे ये एक इंच का है मान लो, अभी तो मैं मैंने बता दिया तो दो इंच बाई दो इंच का पूरा डाया दो इंच का घूम रहा है ये। अभी मान लो मैंने इसे कन्वर्ट टू पॉली कर दिया, ठीक है, तब कैसे पता चलेगा? अब तो अब तो कुछ नहीं पता चल रहा है, तो आप यहां से दोगे, देखिए यहाँ दो इंच का डाया है। अच्छा, अभी इसी में मुझे, मैंने क्या किया, ये एग है तो कैसे पता चलेगा? मान लीजिए इसको हमने ऐसे पिचका दिया हाइट वाइज, तो ऐसे पिचकाया अभी तो देखिए जेड ये डेप्थ आपको ये कैसा बन गया, कचौड़ी जैसा शेप बन रहा है। तो वो आपका बता रहा है कि वाई वैल्यू जो है आपका वो आपने कम कर दिया। तो देखिए वाई वैल्यू डेप्थ यहाँ कम हो रहा है। इसको मैं हाइट वाइज भी कम कर दूं, स्केल कर दूं, तो देखिए हाइट भी कम हो गया, Z value, width X value हमारा है, इसको भी मैं थोड़ा सा एग बनाना है लिए, तो एग का शेप मैं, मैं अभी बना दिया थोड़ा सा एग के शेप के लिए। चलिए तो एग, तो एग का शेप का आपका वैल्यू हो गया, देखिए आपका एक्स वैल्यू विड्थ ज्यादा है लेकिन हाइट और वो डेप्थ एक जैसा है, एक इंच के थोड़ा आगे है और ये ज्यादा है। तो इस तरह से मान ली एग है तो उसका साइज आपका निकल गया एग का। तो यहाँ से इन चीजों का आप साइज निकाल लोगे बहुत ही आसानी से और किसी को भी बता दोगे, ठीक है। कुछ भी, जैसे यहाँ टी पॉट होता है, मैं टी पॉट मान लो एक टी पॉट लेके और यहाँ टेक्स्ट, सॉरी टेक्स्ट बोलता हूँ, टेक्स्ट का भी आप साइज वहां से निकाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मान लो यहाँ पे मैं टी पॉट है ऐसा कुछ जाता हूँ और ये टी पॉट बना लिया, ये देखिए टी पॉट है। अब यहाँ पे टी पॉट का तो साइज कुछ नहीं आएगा ना, क्योंकि आप मॉडल बना रखे हो या पॉली में है या कुछ भी मॉडल, टेबल चेयर कुछ भी बनाते हो, कुछ भी एनीथिंग आप बना रहे हो, एक, एक फोटो बूथ बना रहे हो, एक इवेंट का स्टेज बना रहे हो, तो साइज कैसे निकालोगे? यहाँ से निकालोगे, ठीक है। कोई वॉल तैयार किए हो, ठीक है, एवरीथिंग कुछ भी है, साबुन शैम्पू बोतल कुछ भी, तो यहाँ से आपको साइज निकाल लोगे। इसी में बाई चांस कहीं पे कुछ ऐसा शेप है ये, तो देखिए जेड वैल्यू वाई वैल्यू हमारा डेप्थ वाइज कम हो गया, तो यहाँ से आपको साइज देना। अच्छा चलिए अब ये तो हो गया, अब हम थोड़ा स्प्लाइन पे चलते हैं। ये एक लाइन मैं ड्रॉ करता हूँ, यहाँ से यहाँ मैंने एक ड्रॉ किया।
अब एक इस लाइन मैंने ड्रॉ तो कर दिया, क्या लंबाई है, इस तरह से हम पाइप वगैरह बहुत सारी चीजें बनाते हैं, वायर बनाते हैं, क्या लंबा। अब मैं एक यहाँ से लूँ ऐसे करके ऐसे ये करके खींचता जा रहा हूँ, ये मेरा वायर चलता जा रहा है। तो क्या है, कितना लेंथ है इस वायर का, कैसे पता चलेगा? ये देखिए लेंथ हमारा सैंतीस इंच है। ये जो ऐसे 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 ये घूमता हुआ जा रहा है, ये पूरा हमारा ये लेंथ जो है, जो ये ऐसा कुछ घूमता हुआ जा रहा है, ये सैंतीस इंच का है, ठीक है। वैसे यहाँ से इस एंड से इस एंड तक जो वैल्यू जो है, यहाँ से यहाँ तक का, वो हमारा देखिए बारह इंच है। तो ये आपको यहाँ से प्रोस्पेक्टिव में देखिए एक्स वाई एक्स वैल्यू जो है ये बारह इंच यहाँ से एंड एंड से इस एंड तक का, ठीक है। जेड वाई वैल्यू हमारा साढ़े सात इंच के अप्रॉक्स, यहाँ से इस एंड से लेकर यहाँ तक, यहाँ चाहे ये हो चाहे ये हो, कोई भी पार्ट जो बाहर निकल रहा होगा उतना, ठीक है। अब डेप्थ तो इसमें है नहीं तो जेड वैल्यू जीरो है, इसीलिए जेड वैल्यू, क्योंकि डेप्थ नहीं है, सिर्फ लाइन है, तो सिर्फ लाइन मैंने ऐसे ऐसे ड्रॉ किया है तो एक्स वाई दिखा रहा है कि एक्स और वाई आपका कितना है। एक्स वाई के अलावा इसका टोटल लेंथ, लेंथ इस वायर का कितना जा रहा है, तो वो टोटल लेंथ आपके अपनी लाइन का, अपने वायर का, आपके पाइप का दिख जाएगा यहाँ पे कि सैंतीस इंच, सैंतीस पॉइंट जीरो सिक्स फोर इंच आपका इसका टोटल लेंथ है। अब इसी तरह से मान लीजिए ये हमने एक सीधा सीधा लाइन खींचा, इसका क्या जा रहा है तो 9.064, ये हमारा नाइन पॉइंट से नाइन इंच से ज्यादा जा रहा है, ठीक है। तो अब इस ये है, अब y और ये खाली है, क्यों कुछ नहीं है, क्योंकि सिर्फ लेंथ लेंथ है। अच्छा, इसी में एक चीज मैं बताता हूं, इसी में आपने क्या किया कि ये थोड़ा सा यहाँ टेपर मार दिया, ठीक है, 45 पे के एंगल पे चला गया। अब देखो फर्क, अब जैसे ही आपने 45 पे कर दिया तो यहां से यहां का जो था, इस जगह तक का जो ये स्टेट जो जा रहा था यहाँ, तब तो स्टेट के टाइम पे ये नाइन, ठीक है, 9.04 था, क्योंकि ये स्टेट जा रहा था तब तो इतना ही था। वो वैल्यू अभी भी एक्स वाला यहाँ दिखाएगा क्योंकि ये सीधा सीधा काउंट करता है, सीधा एक्स वाई जेड काउंट करता है। तो ये, लेकिन जो ये लेंथ है वो यहाँ तक पे था तो 9.04 था, अब ये थोड़ा सा बढ़ गया है, क्यों, डायरेक्ट 9.47 हो गया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये बढ़ गया। अच्छा, इसको मैं और थोड़ा सा अगर नीचे खींचूं तो आप देखोगे ये 10 से भी ऊपर चला गया होगा, देखिए 10.4, ये उतना ही है क्योंकि ये अभी भी इसका काउंट कर रहा है एक्स वैल्यू। एक्स वैल्यू सीधा सीधा यहां से ये टक्कर इसका यहाँ पे आ रहा है, तो एक्स वैल्यू अभी भी यहाँ पे काउंट कर रहा है, ठीक है। इसका एक्स वैल्यू अभी भी जो एक्स वैल्यू है यहाँ पे काउंट कर रहा है, देखिए, क्योंकि ये सीधा सीधा काउंट करता है। तो इसका एक्स वैल्यू जो है वो 9.064 ये यहाँ सीधा सीधा यहाँ टक्कर पे इस पे काउंट कर रहा है। इसी तरह वाई वैल्यू जो है वो ऐसे काउंट कर रहा है, ये वाई वैल्यू में भी फर्क आया होगा, अगर यहाँ था तो कम था, अब यहाँ हुआ तो 5 पॉइंट इतना हो गया। इसी में अब मैं इसका y, इसको वाई वैल्यू देखिए अभी 5 से कम हो जाएगा, मैं इसी को जैसे ही कम किया तो वाई वैल्यू ये है, एक्स वैल्यू ये है तो वाई वैल्यू ये है। अब आप देखेंगे कि वाई वैल्यू 5 से सीधा 3.24 पे आ गया, क्योंकि कम हो गया इतना। तो ये है वाई वैल्यू, ये है, ये टोटल लेंथ है पाइप का आपका, क्योंकि 45 पे चला गया तो ये अब नहीं रहा वैल्यूएबल, ये, ये अब ऐसा खींचता चला जाएगा। तो ये लेंथ होता है, ये हाइट विड्थ और हाइट विड्थ और डेप्थ, और ये आपका लेंथ, ये अब कितना जा रहा है, ये लेंथ देखिए उतना ही। अब इतना हमें नीचे खींचता जाऊं इसको तो लेंथ बढ़ता जाएगा, ये सिमिलर रहेगा, एक्स वाई सिमिलर रहेगा, ये लेंथ बढ़ता चला जाएगा। तो लेंथ आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो ये चीज है, इस तरह से आप साइज डिफाइन कर सकते हो अपने, ठीक है, किसी को भी दे सकते हो। मान लीजिए आसानी से, मान लो आपने कोई आर्क यहाँ से कोई ऐसा कुछ या आर्क ड्रॉ कर दिया, तो अब यहाँ से मैंने आप आर्क ड्रॉ कर रहे हो, आपने इस सेक्शन पे लिया और यहाँ से, सॉरी ये तो सर्कल है, आर्क पे जाऊं, यहाँ लिया और सीधा सीधा यहाँ लिया और ये ऐसा कुछ आर्क बना दिया। अब आर्क तो मैंने बना दिया, ठीक है, रेडियस ये हमारा रेडियस है, ये है। चलिए इसको अब मैं अभी तो यहाँ दिख भी रहा है कुछ, लेकिन मैं जैसे ही इसे कन्वर्ट टू स्प्लाइन कर दूं सब गायब हो गया। अब यहाँ तो कोई साइज नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई साइज नहीं है। यहाँ पे जाएंगे तो हमें देखिए ये एक्स वैल्यू, ये एक्स वैल्यू यहाँ से यहाँ तक का भी मुझे वैल्यू मिल रहा है कि ये खाली जो एंट्री पॉइंट है इस राउंड का, यहाँ से यहाँ तक का वो एक्स वैल्यू है हमारा साढ़े बीस इंच से थोड़ा सा ज्यादा। ये यहाँ से यहाँ का ये डेप्थ वैल्यू 9.452, ये डेप्थ। अच्छा, इसका टोटल लेंथ ये देखिए 30 इंच के अप्रॉक्स, 29 इंच 29.884, ये हमारा इसका जो है टोटल लेंथ, जो हमारा ये लेंथ है ऐसा कुछ घूम रहा है, ये पूरा जो ये पूरा लाइन का लेंथ है वो हमें यहाँ दिखा दिया। एंड ये हमारा हो गया एक्स, ये एंड टू एंड, ये जो एंड टू एंड है, जो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे मैं चाहे आप समझो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे मैं जो रख के छोड़ा हूं, तो ये हमारा टोटल और ये डेप्थ हमारा टोटल, तो ये हमारा एक्स वाला वैल्यू जो हमारा विड्थ वो 20, ये डेप्थ या लेंथ समझ लो वो 9.452 और टोटल लेंथ हमारा ये 30 इंच के अप्रॉक्स। तो ये है, इस तरह से आप साइज निकालोगे, किसी को भी शेयर करोगे। काफी अच्छा चीज मैं बताया हूं आपको, किसी को भी साइज वगैरह नोट करके, ठीक है, डिटेलिंग वगैरह बनाना है, कोई भी इंटीरियर का, ठीक है, कोई भी बूथ बना रहे हो, कोई भी आप मॉल्स के शॉप एंड शॉप, गोंडोला, या आप यूनिट्स बनाते हो, डिस्प्ले यूनिट्स वगैरह प्रोडक्ट के लिए कुछ भी बना रहे हो, तो उसका साइज आप ऐसे करके दे सकते हो। बहुत ही अच्छा ट्रिक है। तो जिनको भी अच्छा लगा है जरूर हिट कीजिएगा लाइक बटन, जिनको भी अच्छा लगा है हिट कीजिए लाइक बटन, दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि वो भी सीख सकें। जो लोग नए जुड़े हैं, पहली बार देख रहे हैं, वो सब्सक्राइब कीजिए अगर हमेशा चाहते हो कि आपके पास टिप्स एंड ट्रिक्स के अपडेट आते रहें तो हिट कीजिए Subscribe कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और कुछ डाउट उठ रहा है माइंड में, कुछ भी दिमाग में आ रहा है, कोई भी क्वेरी आ रहा है तो बिंदास कमेंट कर दीजिए और कमेंट करेंगे तो मैं उस पर रिप्लाई करूंगा। और अगर अच्छा लगा लगा कि उस पर एक क्लास होना चाहिए तो क्लास बना दूंगा, नहीं तो संडे को लाइव क्लास में बता दूंगा, जरूर उसका आंसर आपको मिल जाएगा। हमेशा संडे को लाइव क्लास में जुड़िए, चार से शाम के, के टाइम पे चार से नौ के बीच में आता है, तो लाइव क्लास में जुड़िए। बहुत सारे क्वेरीज आते हैं, उनके मैं जो रिप्लाईज देता हूँ वो आपको देखोगे, सीखोगे, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो संडे को लाइव क्लास में जुड़ा कीजिए, हमेशा आपको क्लासेस मिलते रहेंगे। अभी नए सब्जेक्ट के भी क्लासेस आने वाले हैं, तो जुड़िए, सीखिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।